मुरैना त्योहार आपसी भाईचारे का प्रतीक है। हमें त्योहारों का मिलजुल कर शांति एवं सद्भाव के साथ मनाना है। कलेक्टर श्रीमती प्रियंका दास ने शांति समिति की बैठक में सभी सदस्यों से मंगलवार को कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में कही। उन्होंने सभी से अपील की कि आगामी त्योहारों गणेश उत्सव, डोलग्यारस, मोहर्रम, दशहरा, दीपावली और मिलाद-उन-नबी को सभी लोग आपसी भाईचारे के साथ मनाए। इस अवसर पर महापौर श्री अशोक अर्गल, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक श्री आशुतोष बागरी, अपर कलेक्टर श्री एस के मिश्रा, आयुक्त नगर निगम श्री अमरसत्य गुप्ता, एसडीएम, डीएसपी, ट्रैफिक प्रभारी, शांति समिति के सदस्य, इलेक्ट्रॉनिक एवं प्रिंट मीडिया प्रतिनिधि एवं पार्षदगण उपस्थित थे। कलेक्टर श्रीमती दास ने कहा कि रात्रि 10 बजे के बाद डीजे पर प्रतिबंध रहेगा। कोई भी व्यक्ति रात्रि 10 बजे के बाद डीजे बजाते हुए पाया गया तो पुलिस प्रशासन द्वारा डीजे जब्त करने की कार्यवाही की जावेगी। इसके अलावा झांकियों में बजने वाले डीजे का साउंड भी कम ही रखा जाए ताकि किसी प्रकार के शोरगुल से आमजनों को समस्या न हो। कलेक्टर ने कहा कि गणेश चतुर्थी 9 सितंबर को, डोलग्यारस 10 सितंबर को मुहर्रम, 8 अक्टूबर को दशहरा, 27 अक्टूबर को दीपावली और 10 नवंबर को मिलाद-उन-नबी त्योहारों को ध्यान में रखते हुए कानून व्यवस्था बनी रहे, इसके लिए पुलिस बल तैनात रहे। साथ ही कार्यक्रम स्थलों, झांकी मार्ग आदि का साफ सफाई, पेयजल, विद्युत व्यवस्था आदि सुनिश्चित करें। उत्सवों के दौरान एम्बुलेंस, नामजद चिकित्सक एवं मेडिकल सुविधा के साथ तथा फायर ब्रिगेड उपलब्ध होना चाहिए। आम जन से भी अपील की गई है कि सभी त्योहारों को आपसी भाईचारे एवं सौहार्द से मनाए। त्योहारों में आवश्यक व्यवस्थाएं बनाए रखने में प्रशासन का सहयोग करें। उन्होंने कहा कि इस प्रकार की बैठकें एसडीएम के अलावा ग्रामीण स्तर पर तहसीलदार एवं टीआई शांति समिति की बैठकें ले लें और झांकियों के कनेक्शन भी विद्युत विभाग से अस्थायी तौर पर ले लिए जाएं। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक श्री आशुतोष बागरी ने कहा कि प्रशासन व पुलिस की व्यवस्थाएं माकूल रहेगी। समिति के सदस्यों से अपेक्षा है कि पुलिस प्रशासन का सहयोग करें। उन्होंने कहा कि गणेश विसर्जन एवं नवदुर्गा विसर्जन के दिन दिनस्थ के पूर्व झांकियां निर्धारित रूट से होकर विसर्जन स्थान तक पहुंचाई जावे। इसके लिए अलग से रूट बनाए जावेंगे, जिनका प्रकाशन करा दिया जावेगा। संवाददाता मुरैना मनोज उपाध्याय।
होगा लेकिन आप गाय और घोड़ों की व्यवस्था नगर निगम से मेरे साथ आपसे मेरा अतिरिक्त निवेदन है क्योंकि शहर आपका है, व्यवस्था भी आपकी है और जानवर है वो किसी धर्म और जाति को नहीं।